Hello class six, welcome to all of you. As you know, अपना English का सेकंड चैप्टर चल रहा है, जिसमें आपने देखा कि तोताराम नाम का एक लड़का होता है जिसे उसके पापा स्कूल में नहीं जाने देते, तो वो क्या करता है, छुप के स्कूल में जाता है, वो छुप छुप के स्कूल में जाना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। फिर जब वो एक दिन घर लौटता है तो उसकी माँ क्या कर रही होती है, अपने हैंड में एक लेटर को इधर उधर घुमा रही होती है, क्योंकि उसे पढ़ना नहीं आता। अब देखते हैं कि आगे तोताराम उस लेटर का क्या करता है। The man who read and wrote all the letters for the people of the in, people of Indore was away. ठीक है, तो जो आदमी इंदौर गांव के लोगों के लिए लेटर्स पढ़ता था और लिखता था वो कहीं बाहर गया हुआ था, गांव में नहीं था। So Totaram's mother sat looking at the letters. इसलिए तोताराम की माँ जो थी वो सिर्फ क्या कर रही थी, उस लेटर को देख रही थी कि अब इसे कौन पढ़ेगा, जो पढ़ता है लिखता है हमारे लिए वो तो गाँव में ही नहीं है। Before Totaram thought of what he was doing, इससे पहले कि तोताराम सोच पाता कि उसे क्या करना था, he said, उसने कहा, give me your letter mother, अपना लेटर मुझे दो माँ, and I will try to read it to you, और मैं इसे तुम्हारे लिए पढ़ने की कोशिश करता हूँ, कोशिश करूँगा। His mother was surprised, उसकी माँ बहुत सरप्राइज्ड थी। Since when have you learn to read, she asked, तो उसने पूछा कि तुमने पढ़ना कब से सीख लिया, ठीक है। Totaram looked this way and that, Totaram इधर उधर देखने लगा, ठीक है। He knew that the time had come to tell the truth, उसे पता लग गया था या वो जान चुका था कि अब सच बताने का समय आ गया है। He looked into her eyes and said, उसने अपनी माँ की आंखों में देखा और कहा, I have been going every day to the school, मैं हर रोज़ स्कूल जाता हूँ। While you thought I was out with the cows, जब तुम सोचते हो, जब आप सोचते हैं ना, जबकि आप ये सोचते हो कि मैं गायों को लेकर बाहर गया हूँ, गायों के साथ बाहर हूँ। I have been learning how to read and write, तब मैं क्या करता हूँ, लिखना और पढ़ना सीख रहा होता हूँ, ठीक है। ये क्या कह रहा है अभी, जब आपको ऐसा लगता है ना कि मैं गायों को लेकर खेतों में गया हूँ, उस वक्त मैं स्कूल जाता हूँ और वहाँ मैंने पढ़ना लिखना सीखा है। His mother asked and what did the cows do, तो फिर अगर तुम पढ़ना लिखना स्टार्ट कर दिया तुमने, तुम स्कूल चले जाते हो, गायों को लेकर नहीं जाते, तो फिर गाय क्या करती हैं। He said we took we took turns, हमारी क्या आती है, टर्न आती है, ठीक है, हमने बारी लगा रखी है, मतलब हमने टर्न वाइज काम करते हैं। कैसे, and while half of us went to school, ठीक है, जब हम में से हाफ लोग स्कूल में जाते हैं, the others watched the cows, तो जो बाकी आधे बच्चे बच जाते हैं वो काउज की देखभाल करते हैं, गाय गायों को देखते हैं। Then we watched the cows, और बाद में जब हम गायों को देखते हैं, while the others took their turn at school, जब बाकी उन आधे बच्चों की स्कूल जाने की टर्न आ जाती है, ठीक है। यानी ये जितने भी बच्चे हैं स्कूल जाने वाले, इनमें से आधे बच्चे एक बार में पढ़ने जाते हैं और आधे बाद में, ठीक है। तो जब आधे बच्चे स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो बाकी आधे जो बचते हैं वो गायों की देखभाल करते हैं, और जब उनकी टर्न आती है स्कूल जाने की तो स्कूल से वापस आने वाले बच्चे गायों को देख लेते हैं।
His mother said sadly, उसकी माँ ने बहुत ही दुख से कहा, you have become a great sorrow to us, तुम, तुमने हमारे लिए एक बहुत बड़ा दुख पैदा कर दिया है। And your father will be very angry, और तुम्हारे पापा बहुत ज़्यादा नाराज़ होंगे। Then she remembered her letter and gave it to Totaram to read to her. तब उसे अपना लेटर याद आता है और वो उसे तोताराम को देती है कि तुम इसे मेरे लिए पढ़ दो, ठीक है। And as he read he wondered more and more, और जैसे ही वो पढ़ता है उस लेटर को, वो उसकी माँ क्या होती है, वंडर्ड, बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित होती है, मोर एंड मोर, बहुत ज़्यादा। She said, उसने कहा, for years the letter writer has written and read my letters for me, कि कितने सालों से लेटर लिखने वाला हमारे लिए लेटर लिखता है और लेटर पढ़ता था मेरे लिए। Here my own son sits like a scholar and reads to his mother, और यहाँ आज मेरा बेटा एक विद्वान की तरह मेरे सामने बैठा है और मेरे लिए पत्र पढ़ रहा है। The times are strange, समय सच में बहुत अजीब है, बहुत स्ट्रेंज है, बहुत अनोखा है। She was pleased with the news in the letter, वो बहुत ज़्यादा खुश हुई वो न्यूज़ देखकर जो उस लेटर में लिखी थी। It said her sister had a son, उसमें लिखा था कि उसकी बहन को एक बेटा हुआ है। But she had, but she did not tell Totaram's father that the boy had disobeyed him and had gone to school. लेकिन वो ये बात तोताराम के पापा को नहीं बता सकती थी, क्योंकि क्या नहीं बता सकती थी कि उस उसके लड़के ने उसको डिसओबे किया है, यानी उसकी अवहेलना की है, उसकी बात का उल्लंघन किया है और वो स्कूल गया है, ठीक है। ये बात वो उसके पापा को नहीं बता सकती थी। सम डेज लेटर, कुछ दिन बाद, Totaram realised that his father was in trouble. Totaram ने महसूस किया कि उसके पापा क्या है, किसी बहुत बड़ी समस्या में है। ही न्यू इट, वह ये जानता था, because his father sat silent and still for many hours. उसे ये बात कैसे पता लगी, क्योंकि उसके पापा काफ़ी घंटों तक एकदम चुपचाप बैठे थे। तोताराम्स लिटिल सिस्टर, तोताराम की एक छोटी बहन जिसका नाम जया था, न्यू इट टू, वो भी ये बात जानती थी। When she ran to show him how her brass plate shone in the sunlight after he, after she had polished it with ash, he said go away child. उसे कैसे पता था? देखो तोताराम को तो ये चीज़ तब पता लगी कि उसके पापा किसी समस्या में है, क्योंकि वो बहुत घंटों तक एकदम चुपचाप बैठे थे और ऐसा अक्सर नहीं होता था, ठीक है। और तोताराम की जो सिस्टर थी जया, उसे ये चीज़ कैसे पता लगी, क्योंकि उसने एक, वो क्या दिखाने गई थी अपने पापा को, उसने अपनी एक ब्रास प्लेट यानी पीतल की प्लेट पर क्या किया था, ऐश की पॉलिश की थी, यानी राख की पॉलिश की थी, और फिर उसे सनलाइट में रखा था। और वो दौड़कर अपने पापा को ये दिखाने गई कि देखो मेरी पीतल की प्लेट राख से पॉलिश करने के बाद सनलाइट में कैसे चमकती है। तब उसके पापा ने उसे कहा गो अवे चाइल्ड, यहाँ से चले जाओ बच्चे, यानी वो उसकी बात में इंटरेस्टेड नहीं था। Totaram remembered that he had seen a stranger talking to his father. Totaram को याद था कि उसने अपने पापा को एक बहुत ही अजीब तरीके से टॉकिंग करते देखा था, बात करते देखा था। He had not liked the look of him, और इस तरीके से वो उन्हें, अ, नहीं देखना चाहता या फिर ऐसा उसे वो पसंद नहीं आता जिस तरीके से उसके पापा ने बिहेव किया।
He called Jaya, उसने जया को बुलाया and they ran away to the big banyan tree to talk about it. और वो दोनों दौड़कर कहाँ चले गए, एक बड़े से बैनियन ट्री की तरफ चले गए जहाँ वो इस बारे में बात कर सकें। ठीक है, तो अब हम देखेंगे कि आगे की वीडियो में कि किस तरह से तोताराम और उसकी सिस्टर जया अपने पापा को इस समस्या से बाहर निकालते हैं, उसकी स्टडी किस तरीके से काम आती है। ओके, तो ये आपका आज का चैप्टर है जो आपको रीड करना है। Okay, thanks and have a nice day students.